Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं शेयर करूंगी aloo n pyaj ke parathe, बिल्कुल dhaba style में, जैसे कि हमें ढाबों में मिलते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस होता है। उसे तो देख के ही मुंह में पानी आने लगता है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर रेसिपी की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने दो कप आटा लिया है। यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। इसके बाद इसमें मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया था। इसके बाद एक चम्मच तेल ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। ये एक चम्मच अजवाइन है जिसको ऐसे हाथों से रब करके इसमें डाल देंगे और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे आटों में। और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक अच्छा सा डो, एकदम सॉफ्ट डो बनाएंगे। यहाँ पे सॉफ्ट डो बनाना बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि जब हम इसमें अपनी स्टफिंग भरेंगे तो हमारे पराठे जो है वो फटे नहीं। तो बस इसको हल्का हल्का पानी डाल के और हाथों से मसल मसल के एकदम सॉफ्ट डो बना लेंगे। यहाँ पे आटे को गीला नहीं करना है, जस्ट इसको एक सॉफ्ट सा डो बना के रेडी करना है। तो बस ये देखिए हमारा डो जो है वो रेडी हो गया है। तो बस इसको ढक देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पे हरे धनिया की चटनी बनाएंगे, जो कि इस aloo n pyaj ke parathe के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा धनिया लिया है जिसको कि मैंने धो लिया है और उसके रूट्स को तोड़कर अलग कर लिया है। तो इसको एक ब्लेंडर में डाल देंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च ली है, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ हैं और ये एक टमाटर है जिसको कि मैंने गैस पर अच्छे से भून लिया है। तो इसकी जो स्किन है उसको हम निकाल देंगे और फिर उसको इसमें डाल देंगे। फिर मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ और फिर हम इसको इसकी चटनी बना के इसको पीस लेंगे और इसकी चटनी बना लेंगे। तो बस ये देखिए हमारी चटनी जो है पीस के तैयार हो गई है। तो इसको एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर मैं यहाँ पे एक चम्मच सरसों तेल ऐड कर रही हूँ। तो बस हमारी हरी चटनी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए अपनी स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार आलू लिए थे जिसको कि मैंने बॉयल कर लिया है और उनका स्किन जो है वो निकाल लिया है। तो बस इन आलू को एक मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे, जिससे कि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहें और अच्छे से हमारा आलू जो है वो मैश हो जाए। तो ये देखिए हमारा आलू जो है एकदम अच्छे से मैश हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया था जिसको कि मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, तो उसको यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद ये चार हरी मिर्च है, इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, उसको भी ऐड कर देंगे। और ये धनिया पत्ती है, इसको भी इसमें ऐड कर देंगे।
इसके बाद मैं यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधा चम्मच गोल की पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच चाट मसाला ऐड किया है। इसके बाद मैं यहाँ पर एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है। और फिर यहाँ पे नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दीजिए और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे आलू में, जिससे कि सारे फ्लेवर जो है वो आलू में अच्छे से आए। तो बस इसको मिला देंगे। तो बस ये हमारी आलू और प्याज की स्टफिंग जो है वो रेडी हो चुकी है। तो चलिए हम अपने पराठे बनाते हैं। तो पहले हम एक छोटा सा पोर्शन लेंगे हमारे डो से और उसे एक ऐसा गोल सा पेड़ा बना लेंगे और फिर उसको सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और फिर ऐसे हाथों से गोल गोल घुमाते हुए उसका एक ऐसे अंदर होल जैसा बना लेंगे। फिर थोड़ा सा हम अपनी स्टफिंग लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। फिर मैं यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा ऐड कर रही हूँ, जिससे कि हमारे जो पराठे जो है वो फटेंगे नहीं और अच्छे से बेल जाएंगे। फिर हल्के हाथों से प्रेस करते हुए और इसको राउंड राउंड घुमाते हुए हम अपने जो बॉल्स जो है पराठे के लिए उसको रेडी कर लेंगे। तो बस ऐसे हाथों से इसको प्रेस कर ले और अच्छे से इसको सील कर दे, जिससे कि आलू जो है वो बाहर ना आए। तो इसी तरीके से हम अपने सारे बॉल जो है वो रेडी कर लेंगे पराठों के लिए स्टफ़ करके। तो बस कुछ नहीं करना है, पहले सूखे आटों से इसको डस्टिंग करनी है और फिर हाथों से ऐसे राउंड राउंड घुमाना है और फिर थोड़ा सा स्टफिंग लेके इसके अंदर फील करना है। फिर सूखे आटों से इसको थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे और हाथों से प्रेस करते हुए इसको गोल गोल घुमाते रहेंगे और फिर इसके जो कॉर्नर जो है उन सबको सील कर लेंगे एक साथ करके और फिर इसको प्रेस कर लेंगे। तो बस ये हमारे पराठे के पराठे का बॉल जो है वो रेडी हो चुका है। तो अब हम इनसे अपने पराठे बनाएंगे। तो थोड़ा सा सूखा आटा ऐसे लेके इसको अच्छे से सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे।
तो पहले इसको हाथों से थोड़ा सा ऐसे राउंड राउंड करके फैलाने की कोशिश कर लेंगे, जिससे कि बेलते समय ये फटे ना। उसके बाद बेलन की मदद से इसको हल्का हल्का फैला लेंगे। ज़्यादा ज़ोर से यहाँ पे बेलन ना प्रेस करें, नहीं तो ये फट भी सकते हैं पराठे। तो बस हल्के हाथों से इसको बेलेंगे और फिर इसको ना ही ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला रखेंगे। तो ये देखिए हमारे पराठे जो है वो बेल के तैयार हो चुके हैं। एक और पराठा दिखाती हूँ कि हम इसको कैसे बेलेंगे। तो पहले इसको हाथ से ऐसे फैला लें और फिर थोड़े से सूखे आटे से इसको डस्टिंग करके हल्के हाथों से बेलन से इसको फैला लेंगे। तो बस ये देखिए हमारे पराठे जो है वो बेल के तैयार हो चुके हैं। तो चलिए इनको सेक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तवा रख दिया था गैस पे गर्म होने के लिए। तो उसमें हम अपने पराठे जो बेले हुए हैं उसको डाल देंगे और एक साइड अच्छे से कुक होने के बाद इसको पलट देंगे और फिर इसमें ऑयल या घी लगा देंगे। फिर इसको दूसरे साइड भी पलट देंगे और इस साइड भी घी और ऑयल से इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और फिर इसको अच्छे से कुक करेंगे। एक स्पैचुला की मदद से इसे ऐसे प्रेस कर लेंगे जिससे कि ये अच्छे से कुक हो जाए। तो ये देखिए हमारे पराठे जो है कितने अच्छे से कुक हो गए हैं और कितना अच्छा कलर भी आया है। और ये हल्के हल्के फूल भी रहे हैं, तो जिसे ये अंदर से अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो बस इस पराठे को निकाल लेंगे और इसी तरह से हम अपने सारे पराठे जो है वो सेक लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक और पराठा डाल दिया है तवा पे सेकने के लिए। फिर जैसे ही एक साइड कुक होगा तो हम उसको पलट लेंगे और फिर सेम प्रोसेस से इस साइड भी ऑयल लगाकर इसको अच्छे से कुक करेंगे।
तो ये देखिए हमारा दूसरा पराठा भी जो है वो सेक के एकदम तैयार हो चुका है। तो बस इसको गर्मा गर्म सर्व करिए दही के साथ और हरी चटनी के साथ। बहुत ही डिलीशियस टेस्ट लगता है और मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप बच्चों को टिफ़िन या हस्बैंड को टिफ़िन के लिए भी दे सकते हैं। ये ठंडे होने के बाद भी पराठे उतने ही टेस्टी लगते हैं। तो बस इस रेसिपी से ज़रूर ट्राई करिए पराठों को और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना मत भूलिए और लाइक एंड शेयर करिए। Thanks for watching.